हेलो दोस्तों, नेक्स्ट ये जो वीडियो है इसमें अपन डिस्कस करने वाले EQUILIBRIUM LEVEL और INVESTMENT MULTIPLIER। इसमें दो ही टॉपिक है, छोटा सा वीडियो होगा। EQUILIBRIUM LEVEL में हम लोग को डिस्कस करना है AD और AS के बीच में अगर DISEQUILIBRIUM होगा तो उसे रिस्टोर कैसे करना है, SAVING INVESTMENT APPROACH में DISEQUILIBRIUM होगा तो रिस्टोर कैसे करना है, और INVESTMENT MULTIPLIER के कुछ क्वेश्चंस की ट्रिक बताऊँगा कि आपको क्वेश्चन समझना कैसे और कैसे अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तो चार नंबर में आप एटलीस्ट टू एंड हाफ मार्क्स कैसे स्कोर कर सकते हैं। तो EQUILIBRIUM ये चैप्टर कीन्स की थ्योरी पर डिपेंडेंट है, बेसिकली यूनिट। इसमें कुछ अजम्पशंस है, वो अजम्पशंस मैं पहले आपको बता देता हूँ, उसके बाद अपन डिस्कस करेंगे आगे। अजम्पशन है पहला two sector economy, two sector economy है। दूसरा प्राइस रिमेन्स कांस्टेंट, फिर है इन्वेस्टमेंट भी क्या माना जाएगा कांस्टेंट, और क्योंकि ये चैप्टर का नाम है शॉर्ट रन EQUILIBRIUM OUTPUT, इसीलिए इस, अ, इस फोर्थ अजम्पशन में अपन लिखने वाले हैं कि EQUILIBRIUM शॉर्ट रन पर थ्योरी पर बेस्ड है। अब यहाँ पर मैं आपके साथ दो चीजें डिस्कस करूँगा। EQUILIBRIUM की दो, अ, अप्रोच होती है, AD equals to AS और S equals to I। अपन बहुत ज्यादा बेसिक्स में नहीं जाएँगे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो मैं आपको बता देता हूँ। ये AS है जो कि 45 डिग्री बनता है और AD है जो पॉजिटिवली अपवर्ड स्लोपिंग बनता है। फिर है अपने पास AS, अ, सॉरी, अ, S और I, इसमें I बनेगा horizontal straight line parallel to X axis और S बनता है नेगेटिव Y axis से स्टार्ट होता है। याद रखना है जब भी आप ग्राफ बना रहे हैं तो नीचे जरूर ये लिखेंगे इनकम, आउटपुट, एम्प्लॉयमेंट। जब आप एडीएस का फोटो बना रहे होंगे तो आपको ये चीजें लिखनी है। अब ध्यान से समझना, इनमें रिस्टोर क्या-क्या करना है। रिस्टोर मतलब EQUILIBRIUM LEVEL मतलब होता है, कीन्स के हिसाब से EQUILIBRIUM LEVEL मतलब situation where aggregate demand is, uh, is equal to aggregate supply, ठीक है। और SAVING INVESTMENT में, uh, situation where savings is equal to investment, ठीक है, ओके। अब ध्यान से समझना, कंफ्यूज हो जाते हो आप लोग एक्सेस डिमांड डेफिसिट डिमांड के क्वेश्चंस के साथ। एक्सेस डिमांड डेफिसिट डिमांड के क्वेश्चन में full EQUILIBRIUM, uh, uh, full employment level, uh, आपको लिखना है, वेयर is यहाँ पर आपको सिर्फ RESTORATION का प्रोसेस पूछ रहा है। RESTORATION का प्रोसेस मतलब जैसे यहाँ पर अगर आप और यहाँ पर देखोगे तो ये पॉइंट तो AD is equal to S हो गया, जहाँ की अपने को पहुँचना है, that is effective demand. What if ये वाला सिचुएशन क्या है, AD is greater than AS है सर और AD is less than that of AS। तो अगर यहाँ इस पॉइंट से मुझे यहाँ पे पहुँचना हो या इस पॉइंट से वापस कहाँ रिस्टोर होना हो AD equals to S, तो क्या-क्या करना होगा, इसको दो पार्ट में डिस्कस कर लेते हैं।
When AD is greater than AS and when AD is less than that of AS. ये सिंपल सी बात है, मैं एक चीज बोलना चाहूँगा, if AD is greater than AS, इसका मतलब डिजायर्ड इन्वेंट्री, दैट इज हमें जो चाहिए, हम जो डिमांड कर रहे हैं, that is AD is greater than, is greater than planned inventory. ठीक है सर, एक नंबर समझ में आ गया। इसका मतलब अगर भैया हमको प्लान्ड इन्वेंट्री को, प्लान्ड इन्वेंट्री को डिजाइन इन्वेंट्री तक लेके आना है तो हमें प्लान्ड इन्वेंट्री को बढ़ाना होगा थ्रू एम्प्लॉयमेंट। क्यों सर, मशीन के थ्रू क्यों नहीं जा सकते, और कोई तरीका नहीं है क्या? इसलिए तरीका नहीं क्योंकि we, we are running in short run. अगर हम लोग एम्प्लॉयमेंट बढ़ाएँगे, एम्प्लॉयमेंट बढ़ाएँगे दैट इज क्या बढ़ाएँगे, लेबर बढ़ाएँगे, एफर्ट्स बढ़ाएँगे, लेबर बढ़ाएँगे जीडीपी बढ़ेगा, क्योंकि लेबर से क्या बढ़ रहा है दोस्तों, प्रोडक्शन। सर कब तक बढ़ाएँगे? जब तक हम RESTORATION के प्रोसेस पर नहीं पहुँच जाते। सर AD ज्यादा क्यों हुआ था? AD ज्यादा इसलिए हुआ था, हो सकता है people are demanding more what supplier are planning to supply या प्रोड्यूस। जितना कंज्यूमर, जितना फर्म, जितना गवर्नमेंट मिलके, ये सेक्टर्स मिलके जितना प्लानिंग टू बाय कर रहे हैं, उसके कंपैरिजन में प्लानिंग टू सप्लाई हो जा रहा है कम। यहां पर डिस्कस करते हैं, यहां पर क्या सिचुएशन हो जाएगी, ये वाले situation when desired inventory AD is, क्या लिखूँगा मैं यहां पर, less than that of planned, planned inventory. जितना हमको बेचना था, जितना हमको बनाना था वो ज्यादा हो गया है जितना लोग मांग रहे हैं। एट दिस पॉइंट पीपल या sectors are demanding lesser what supplier are planned to supply. तो इसका मतलब मैं यहां लिखता हूं, यहां पे लिखूँगा इस केस में प्लान्ड इन्वेंट्री को कम करना है। प्लान्ड इन्वेंट्री को क्या करना है, कम, वो ऑलरेडी ज्यादा है, प्लान्ड इन्वेंट्री को कम करना है तो भैया ये एम्प्लॉयमेंट कम करना पड़ेगा, दैट इज प्लान्ड जो है ना एम्प्लॉयमेंट का कम करना पड़ेगा। और जब हम लोग लेबर को निका-, अच्छा निकालेंगे सर, हाँ तो सर ये तो एक सिचुएशन क्रिएट कर देता है क्या भैया, देखो आपके प्लानिंग की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट हो रहा है, लेकिन हम छोड़ के नहीं जा रहे हैं, हमको तो मन था काम करने के लिए, लेकिन आपकी वजह से हम इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट में आ रहे हैं। तो लेबर कम होगा, लेबर कम होने से क्या कम होगा दोस्तों, प्रोडक्शन कम होगा, और अगर प्रोडक्शन कम होगा तो जीडीपी सब कब तक कम होगा, जब तक के वापस से कौन से प्रोसेस पे नहीं आ जाते, EQUILIBRIUM LEVEL, that is हम लोग RESTORATION LEVEL पर नहीं आ जाते। सेम चीज अपने को पढ़ना है saving और investment के साथ, इसको भी अपन दो पार्ट में पढ़ते हैं। जब अगर अपन डिस्कस करते हैं saving is greater than investment, अब ध्यान से सुनना, अगर saving is investment, saving अगर कंट्री के investment से ज्यादा है, इसका मतलब लोग सेव ज्यादा कर रहे हैं, लोग अगर सेव ज्यादा कर रहे हैं इसका मतलब खर्च क्या कर रहे होंगे, प्लानिंग कम, और अगर खर्च कम हो रहा है मतलब AD is less than that of AS है। और अगर saving is less than that of investment है, इसलिए saving कम हो रहा है। इसका मतलब लोग खर्चा क्या कर रहे होंगे दोस्तों, ज्यादा, और खर्चा ज्यादा मतलब AD is greater than AS। ऐसी सिचुएशन में बहुत सिंपल सा लॉजिक है, इसको बोला जाता है when, uh, people are, people are tend to save more what, what supplier expected them to be. और यहां पर क्या लिखेंगे, uh, as a sector we are saving lesser what supplier wanted to. ठीक है, तो यहां पे सेम मैं क्या करूंगा, AD is less than that of AS है ना, ये वाली सिचुएशन पूरा मैं इसको लिख के यहां लिख दूंगा, और ये वाली सिचुएशन जो है, जो AD is greater than S है, वो यहां पे लिख दूंगा। इसका मतलब ये सिचुएशन में यहां पर हम लोग क्या बोल रहे हैं कि प्लान्ड इन्वेंट्री ज्यादा हो गई दोस्तों, प्लान्ड इन्वेंट्री क्या हो गई, ज्यादा, और प्लान्ड इन्वेंट्री को कम करने के लिए लेबर कम करने पड़ेंगे, लेबर कम करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट कम होगा, एम्प्लॉयमेंट कम होगा that is inventory unemployment, जिसकी वजह से प्रोडक्शन भी कम होगा, जीडीपी कम होगा, that is AD equals to AS वाली सिचुएशन S equals to I बनना शुरू हो जाएगी। और यहां पर हम लोग प्लान्ड इन्वेंट्री को बढ़ाना चाहेंगे, और प्लान इन्वेंट्री को बढ़ाने के लिए, प्लान इन्वेंट्री को बढ़ाने के लिए हमको क्या बढ़ाना पड़ेगा, लेबर, और लेबर बढ़ाएंगे तभी हमारे कंट्री में क्या बढ़ेगा, production, which will lead to again what, increase in GDP. और अगर जीडीपी बढ़ेगा तो एएस बढ़ेगा, और ऐसी सिचुएशन में लोगों की इनकम बढ़ेगी और लोग, अ, saving भी करना स्टार्ट करेंगे। ये सारी सिचुएशन हो गई। AD is, uh, equilibrium level के दो डिस्कशन हो गए। इसको बस RESTORATION PROCESS को अच्छे से पढ़ लेना दोस्तों, इसको घुमा फिरा के अलग-अलग तरीके से पूछ सकता है। अब अपन चलते हैं इस चैप्टर के मेन पार्ट में, INVESTMENT MULTIPLIER। प्लीज मैं एक चीज जो बोल रहा हूं मैं इस वीडियो में नहीं समझाऊंगा क्योंकि वो थ्योरी पार्ट है, लेकिन please please working of multiplier, working of INVESTMENT MULTIPLIER please याद कर ले। एक टेबल दिया हुआ है और 1000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट अगर होता है और एमपीसी 90% है तो उसकी वर्किंग प्लीज याद करके चले जाना। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लेगा या केस स्टडी बेस्ड पूछ लेगा, लेकिन पूछेगा जरूर। अब मैं आपको बताता हूं INVESTMENT MULTIPLIER के बारे में। देखो कभी भी क्वेश्चन, क्वेश्चन में जब ये लिखा होगा ना दो word, calculate, calculate additional income, या लिख दे कैलकुलेट इंक्रीज इन इनकम, या इसके बाजू में लिख सकता है कैलकुलेट एडिशनल इन्वेस्टमेंट, या पूछ ले कैलकुलेट इंक्रीज इन इन्वेस्टमेंट। ये बेसिकली ये दोनों ही क्वेश्चन INVESTMENT MULTIPLIER के बन जाते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन आएगा वो एक टाइप का है जिसमें आपको एमपीसी दे दिया रहेगा और आपको साथ में या तो चेंज इन वाई दे देगा या चेंज इन एस दे देगा। तो क्या-क्या दे रहा है, या तो एमपीसी और एमपीएस दे देगा और चेंज इन वाई और चेंज इन आई दे देगा। इसका मतलब बैलेंसिंग फिगर आपको कोई एक चीज लानी है। सर समझ नहीं आए। एग्जाम्पल के लिए आपको बोल रहा है एमपीसी 0.60, क्या बोल रहा है? MPC 0.60 and additional investment है 4000 करोड़। वो बोल रहा है कि एडिशनल इनकम निकाल के दिखाओ, तो हम क्या करेंगे, पहले एमपीसी के थ्रू, पहले एमपीसी के थ्रू के निकालेंगे, K equals to one upon one minus MPC, ये आ जाएगा 0.40, that is ये आ जाएगा 2.5। के कितना आ गया? 2.5। अब इसे मैं के के फॉर्मूले में पुट करूंगा, change in Y upon change in I, तो के तो मुझे पता है 2.5, चेंज इन वाई निकालना था और आई मुझे क्वेश्चन में दे दिया है 4000 करोड़, तो चेंज इन वाई कितना आ गया दोस्तों? 10000 करोड़। और इसी में आपको क्या पूछ लेगा पता है? एडिशनल saving बताओ। आपको क्या बोल रहेगा? चेंज इन saving निकालो, saving निकालो, चेंज इन saving निकालो, दोनों अलग-अलग क्वेश्चन है। अगर आपको बोल रहा है चेंज इन saving निकालो, चेंज इन saving निकालो, तो आप एमपीएस का फॉर्मूला लगाओगे, change in S upon change in Y, ठीक है। चेंज इन वाई आपको अभी पता चल गया 10,000, एमपीएस नहीं पता है, पता है ना सर एमपीसी तो दिया है, तो MPS equals to one minus MPC करके आप क्या ला लोगे दोस्तों, एमपीएस ला लिए। एमपीएस को लिख दो point four zero change in S, आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये जो 4000 करोड़ आया, 4000 करोड़ क्या आ गया दोस्तों, चेंज इन saving. ये हो गया बेसिक क्वेश्चन, ये हो गया बेसिक क्वेश्चन जो थोड़ा सा इजी टाइप का था। ये कैसा टाइप का था? इजी टाइप का। अब दूसरे क्वेश्चन के पास जाता हूं मैं, दूसरे क्वेश्चन में वो क्या बोलेगा, दूसरे क्वेश्चन में क्या बोलेगा, EQUILIBRIUM LEVEL, EQUILIBRIUM LEVEL पर, EQUILIBRIUM LEVEL पर हमें कंजम्पशन या saving निकाल के बताओ। तो अब ध्यान से समझो, EQUILIBRIUM LEVEL पर saving या, अ, अ, कंजम्पशन निकाल के बताओ। ऐसे क्वेश्चन में आपको पिछले कंजम्पशन इक्वेशन का भी यूज करना पड़ेगा, इसीलिए ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, EQUILIBRIUM LEVEL। Sir BP में ना, बीपी में C equals to Y होता है दोस्तों, ध्यान देना। बीपी का क्वेश्चन अलग है, EQUILIBRIUM का क्वेश्चन अलग है। EQUILIBRIUM पर AD equals to AS और AD equals to AS को कैसे लिख सकते हैं, C plus I equals to Y। अब आपको C की वैल्यू दे देगा तो वो C bar plus B into Y plus I Y, ऐसे निकाल कर इसमें से कोई भी वैल्यू निकालने बोल सकता है, चाहे वो ऑटोनोमस कंजम्पशन बोल सकता है, investment बोल सकता है, इनकम बोल सकता है, या फिर एमपीसी बोल सकता है। तो ये बीपी का क्वेश्चन है, इसमें हमेशा वाई ही निकलेगा। लेकिन अगर question AD equals to S that is EQUILIBRIUM LEVEL का निकालने बोल रहा है तो उसमें चांसेस अलग-अलग हो सकते हैं। तो सर इन क्वेश्चंस को प्रोसीड कैसे करना है वो हमें बता दीजिए, और जब मैं ये बता दूंगा तो अपना ये वीडियो, छोटा सा वीडियो खत्म हो जाएगा। मेरे हिसाब से ध्यान से समझो, सबसे पहले क्वेश्चन में ढूंढो क्या एमपीसी और एमपीएस दिया है क्या, पहले ये ढूंढो। अगर क्वेश्चन में आपको एमपीसी और एमपीएस मिल गया तो इसके बाद आप सीधा पहुंच जाओगे कहां पर, के पर। अगर एमपीएस दिया है तो K equals to one upon MPS, अगर एमपीसी दिया है तो K upon one minus MPC. ये निकाल के आप क्या निकालोगे, के। अब उसके बाद देखो क्या पूछ रहा है, क्या एडिशनल वाई पूछ रहा है, एडिशनल सी पूछ रहा है, एडिशनल आई पूछ रहा है या एडिशनल एस पूछ रहा है। अगर आपको एडिशनल वाई पूछ रहा है तो के का फॉर्मूला हो जाएगा ये, यहां से आप के निकालकर यहां पर पुट करो, चेंज इन वाई और आई दिया रहेगा। अगर आपको चेंज इन आई निकालने बोल रहा है तो अगेन के का फॉर्मूला हो गया change in Y upon change in I. K आपने निकाल लिया, चेंज इन वाई दिया रहेगा, चेंज इन आई निकाल। अब अगर आपको चेंज इन सी और चेंज इन एस बोले तो पहले इसका मतलब वो बोल रहा है कि पहले आप चेंज इन वाई निकालिए और फिर एमपीसी के फॉर्मूले और एमपीएस के फॉर्मूले के थ्रू आप क्या निकालिए, चेंज इन सी और चेंज इन एस। आप जितने भी, जितने भी मैंने जो सुबह वीडियो आपको बताया था उस वीडियो के हिसाब से आपको जितने भी सैंपल पेपर में ये क्वेश्चंस दिख रहे हैं मल्टीप्लायर वाले, प्लीज मेक श्योर आप संदीप गर्ग और इसके क्वेश्चन एटलीस्ट जो आपसे नहीं बन रहे थे वो एक बार जरूर देख के जाएं। और यहां पर अपना INVESTMENT MULTIPLIER वाला टॉपिक खत्म होता है। See you guys.